कल शाम को एक वहेंकर हाथसा हुआ असरीय वेदना मैं अनुभव कर रहा हूँ और अनेक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ नों कुछ उन्होंने घवाया है जिन लोगों ने अपना जीवन खोया है यह बहुत बड़ा दर्दनाक और वेदना से भी परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई है उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं ले पाएंगे लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ हैं सरकार के लिए ये घटना त्यंत घंबीर है हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए हैं और जो भी दोशी पाये गाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो उसे बख्सा नहीं जाएगा मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्होंने जिस त्वरा से इस परित्थिती में अपने पास जो भी समसादन थे लोकों की मदद करने का प्रयास किया भी यहां के नागरीकों का भी रुदय से अभिनेंदन करता हूँ क्योंकि उन्होंने इस संकट की घड़ी में जाए ब्लड डोनेशन का काम हो जाए रिस्क्यों अपरेशन में मदद की बात हो जो भी उनसे बन पड़ता था बनने करने का प्रयास किया है खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की हैं मैं इस शेत्र के नागरीकों का भी आधर पुर्वक नमन करता हूँ कि उनके सयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वेबस्ताएं रिस्क्यू आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो यातायात का काम तीजगती से फिर से आए इन तीनों दुरुष्टी से सुभीचारी दुरूप से प्रयास आगे बढ़ाया है लेकिन एक दुख की घड़ी में मैं आज स्थान पर जाकर के सारी चीज़ों को देखकर के आया हूँ अस्पताल में भी जो खायल नागरीक से उनसे मैंने बात की है मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम सब को सकती दे कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले मुझे पूरा भी स्वास है कि हम इन गटनाओं से भी बहुत कुछ सीखेंगे और अपनी व्यवस्थाओं को भी और जितना नागरीकों की रक्षा को प्रात्पिक्ता देते हुए आगे बढ़ाएंगे दुख की घड़ी हैं हम सब प्रार्षना करें इन परिजनों के लिए झाल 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 झाल